इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे Munger Mirzachowki Forelane update के बारे में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए हैं सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल आज इस वीडियो अपडेट में हम बात कर रहे हैं मुंगेर मिर्जा चौकी फोर लेन सड़क के बारे में। 26 किलोमीटर और एक सौ छियानवे फीट चौड़ी यह बनाया जाएगा। सड़क की ऊंचाई बाढ़ के पानी के लेवल को देखकर बनाया जाएगा और सड़क निर्माण के लिए दोनों तरफ पिलर भी गाड़ा जाएगा। ज़मीन को लेवलिंग करके मट्टी भरा गया है और फिलहाल अभी सड़क को ऊंचाई करने में थोड़ा सा काम अभी और बाकी है। 2025 तक यह योजना कंप्लीट करने की बात कही जा रही है और फोर लेन का निर्माण कार्य 2025 तक पूरा करने की योजना है। यह कार्य को गुजरात की company Monte Carlo private limited को मिली है। कार्य एजेंसी के प्रोजेक्ट मैनेजर बताते हैं कि अगर सब कुछ ठीक रहा तो यह काम भी जल्द कंप्लीट हो जाएगा। हालांकि कई जगह पर अतिक्रमण और साथ साथ अन्य परेशानी निकल के सामने आ रही, इसके बावजूद भी यह प्रोजेक्ट 2025 तक कंप्लीट करने का लक्ष्य रखा गया है। अब बात करते हैं मुद्दे की। दरअसल बारिश व गंगा का पानी फैलने से फोर लेन का काम कई जगह पर अब रुकने लगा है। बरियारपुर प्रखंड के निचले हिस्सों में बारिश तथा गंगा का पानी फैलने के कारण अगले चार महीने तक बरियारपुर से घोरघट तक मुंगेर से मिर्जा चौकी फोर लेन सड़क निर्माण का काम बाधित रहेगा। पानी निर्माण कार्य को लगातार रोक रहा है और इस वजह से हो सकता है कि इस प्रोजेक्ट में विलंब हो। कई जगहों पर गंगा का पानी बरियारपुर प्रखंड के निचले हिस्सों के आसपास फैल चुका है। रतनपुर, कल्याणपुर, घोरघट, बहादुरपुर आदि में गंगा का पानी फैल गया है। एन एच तीन सौ तैंतीस के पूर्वी भाग के हिस्सों में भी पानी का जमाव हो गया है और ऐसे में यह काम फिलहाल अभी स्लो हो चुका है। हालांकि कई जगहों पर इस फोर लेन का काम किया जा रहा है। इसके साथ ही आने वाले नेक्स्ट वीडियो अपडेट में कई और जानकारी हम लेकर के आएंगे। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही इस वीडियो को करें शेयर अन्य अपडेट के लिए।